हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ETgyan पे। मेरा नाम है विनय। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप flipkart पे प्रोडक्ट mapping kaise कर सकते हो। सो अगर आपने किसी brand का ऑथराइजेशन लेटर ले रखा है या फिर आपने उससे परमिशन ले रखी है तो आप इजीली किसी भी प्रोडक्ट में उस brand के mapping कर सकते हो। लेकिन अगर आपने किसी brand का परमिशन नहीं ले रखा है और आप उस प्रोडक्ट में mapping करते हो तो आप flipkart आपकी लिस्टिंग को हटा सकता है या फिर आपके अकाउंट को भी सस्पेंड कर सकता है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर आपके पास परमिशन है, ऑथराइजेशन लेटर है, तभी आप किसी brand की लिस्टिंग में mapping करो, नहीं तो लिस्टिंग को flipkart हटा सकता है और आपके अकाउंट को सस्पेंड कर सकता है। एक चीज़ और मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि आप किसी भी छोटे सेलर की जो लिस्टिंग्स होती है उसमें mapping मत करो, क्योंकि छोटा सेलर होता है उसके पास ट्रेडमार्क भी नहीं होता स्टार्टिंग में। अगर आप उसकी में mapping करते हो तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है उसको, उसकी सेल्स भी नहीं आती है। तो आपको इस चीज़ का और ध्यान रखना है। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि आपको कैसे flipkart में mapping करनी है किसी भी प्रोडक्ट के अंदर। सो, सबसे पहले आपको flipkart के सेलर अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आपको माई लिस्टिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो उसके बाद आपको ऐड ए न्यू लिस्टिंग के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है लिस्टिंग को ऐड करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पे ऐड ए सिंगल लिस्टिंग पे क्लिक नहीं करना है। यहाँ पे आपको उस brand को सर्च करना है जिस brand के प्रोडक्ट में आप लिस्टिंग करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली सर्च करता हूँ, लेकिन वो brand आया नहीं जिसमें मैं mapping करना चाहता था। तो मैं सिंपली क्या करूँगा कि flipkart पे यहाँ पे सर्च करूँगा, जो flipkart का बायर पोर्टल है वहाँ पे सर्च करूँगा। flipkart में यहाँ पे उस brand को सर्च करूँगा जिस brand के प्रोडक्ट में मैं mapping करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया उस brand का नाम और उससे रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे जो ऊपर लिंक दिख रहा है आपको, इस लिंक को आपको कॉपी कर लेना है और इस लिंक को कॉपी करने के बाद वहाँ पे जाकर पेस्ट कर देना है। तो मैं जैसे यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जाकर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जब आप पेस्ट करके यहाँ पे सर्च पे क्लिक करते हो तो आपको देख सकते हो यहाँ पे उस प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट यहाँ पे आ चुका है। आपको सिंपली क्या करना है, स्टार्ट सेलिंग पे क्लिक करना है। आप ऐड वेरिएंट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे seller S Q I D आपको डालनी है। तो यहाँ पे मैं simply seller S Q I D जो मैं रखना चाहता हूँ वो यहाँ पे डाल दूँगा। फिर लिस्टिंग स्टेटस आपको रखना है, तो लिस्टिंग स्टेटस आपको एक्टिव रखना है। उसके बाद यहाँ पे एम आर पी है और ये सारी डिटेल्स हैं जो कि flipkart में मैंडेटरी होती हैं। इन सभी डिटेल्स को आपको भरना है, जैसे M R P, selling price, ये सारी चीज़ें आपको भरनी है। जैसे आप नॉर्मल लिस्टिंग में भरते हो उसी तरीके से ये सारी डिटेल्स आपको भर देनी है। जैसे कि प्रोक्योरमेंट टाइप जो आप रखना चाहते हो। उसके बाद प्रोक्योरमेंट एस एल ए स्टॉक, ये सारी चीज़ें आपको भर देनी है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको सिंपली नीचे की तरफ आप सभी चीज़ों को भर देना है, जैसे लोकल डिलीवरी, नेशनल, और जो चार्जेस आप लेना चाहते हो डिलीवरी के वो आप चार्जेस यहाँ पे भर सकते हो। प्रोडक्ट का जो लेंथ विथ हाइट है वो आपको यहाँ पे भरना है। प्रोडक्ट का वेट जो है वो यहाँ पे आपको रखना है। उसके साथ ही नीचे जब आप स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे आपसे एच एस एन कोड मांगा जाता है, तो आप एच एस एन कोड डाल सकते हो। टैक्स कोड यहाँ पे डाल सकते हो आप, जो टैक्स कोड होता है प्रोडक्ट का आपके हिसाब से वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे कंट्री ऑफ ओरिजिन आपसे पूछता है तो आप यहाँ पे कंट्री ऑफ ओरिजिन भी डाल सकते हो। मैन्युफैक्चरिंग, पैकिंग डिटेल्स, ये सारी चीज़ें आप डाल सकते हो। अगर आपका प्रोडक्ट आउट ऑफ इंडिया का है तो आप वो सारी डिटेल्स भी यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक करना होता है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हो तो आप इजीली उस लिस्टिंग के अंदर mapping कर लेते हो और उसके बाद आप उस लिस्टिंग में आसानी से सेल कर सकते हो। तो ये था एक पूरा वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।